चार जून अमरत वेले जदों के दरवार सब्च किर्तम दियां मदर तो न सुनाई दे रही हैं सन। अचानक चार वज के पंदरा मिंट ते एक पारी तमाका होया। एस तरह लगा जिवें ए तमाका साथे कोली होया है। एस सिगनल सी बंबारी शुरू करन दा जदों पारदी फौज ने सिखां दे शिरोमनी तारमकस्थान दे पूरी सकीम दे नाल अटैक कर देता। एक दम गोलें ते गोलियां दा मी वरा देता। असी सारे सिंग एक दम चुकनने हो गए। असी तकरीबन वी सिंग सिंधी होटल ते जो के लंगर दे लागे सी ते मोर्चे मली बैठे सा। दिन चड़ देतीक सारे ही मोर्चे जो उच्ची था बनाए सन तो पांदे गोलें नश्ट कर देते सन। असी जो होटल दे उपर बोरियां लाके मोर्चे बनाए सन ओवी पूरी तरह नश्ट हो चुके सन। इत्थे एगल वर्ण योग है कि जो मोर्चा बंदी तेन तरीक तो पहला कीती सी ते जिस बारे फौज नो पता सी फौज ने पहले हले ही नश्ट कर देती। सिर्फ ओही मोर्चा बंदी काइम रही जो तेन तरीक तो बाद एक धम बनाई गी जिस बारे फौज नो पता नहीं सी। जन। शुबेग सिंग ने जिड़े मोर्चे तेन जून सारी रात मिनद करके बनाए उना ने ही पार्टी फौज़ा सब तो वद नुकसान की था। पाई अमरीक सिंग, पाई ठारा सिंग, सारी कमां कर रहे से। इते सिंधी होटल ते ही सानू इनना मुखी सिंगा ने सुनयाये पे जया के तुस्सी सिंधी होटल चठ के लंगर्दे आजाओ। सिंधी होटल ते किसे वेले भी केरा पैसाज़ा सी। असी तक्रीबन 11 बजे सिंधी होटल छट के लंगरते आ गए, लंगरते कठे होके सारे सिंगा ने विचार की ती ते सारे सिंगा नू वक वक थामा ते तैनात कर दिता, मैंनू नालते सिंगा समेत उच्चे बुर्ज ते ड्यूटी दिती गई, पर जदों असी सारे उच्चे कठे नाल दम कोट रहा सी, एथे भी मोर्चा काम्याब नहीं होया, अखीर असी लंगरते वापस आ गए, गोली इतनी चल रही सी कि किसे भी पस्चों मोर्चे विच्चों बार नहीं सां आ सकते, पर साड़े वलों गोली ओदों ही चलाए जान दी, जदों कोई फौजी नज साड़े सारे सिंगा दा आपसे संपर्ग सी, एक दूसरे मोर्चे असी चले जान दे सां, जे किसे को गोली सिके दी कमी हुंदी ता दे लाए सकते सी, पूरी रात गहगाच लड़ाई हुंदी रही, पर फौज दी हिम्मत नहीं पई के ओ पैदल अगे वाद सके, अधी रात वेले चार हैलिकाप्टर दरबार साब उपर मंडरा रहे सां, उना रही कमांडो उतारन दा यतन कीता, पर सिंगा ने थल्लेओं फाइरिंग करके उना दी योजना सिरे नहीं चड़न देती, लंगर दे उपर भी एक हैलिकाप्टर काफी चिर रुक्या रहा, पाई अमरीक स सिंग ने खुद LMG लेके इस उते फाइरिंग कीती, ते ये भी कमांडो नहीं उतार सके, अगले दन पांजे तरीक नू लंगर ते योजना बात तरीके नल फाइरिंग होन लाग पई, साधी उपरली मंजल वाले मोर चे फोज ने पूरी तरह तबाह कर देते सां, कहीं पर इते इना दी कोई मलम पटी करन वाला नहीं सी, पर गुरु साहब दी इतनी किरपा सी कि गोलियान और फटड़ होन वाले सिंग भी लडन वाले आनू होसला देरे सन के तगड़े होके लडो, सिंगा निया लाजशाम और चेंच पईया सन पर उत्थे साधा मन भी शायद पत्थरदा हो गया सी, मन विच एह हो सी के जितना चे स्वा सन असी लडना है पांचितरीक शामनों पाई अमरीक सिंग होरा ने अकालतक्त साब जान दा प्रोग्राम बनाया असी भी पाई साबनाल जान दी त्यारी कीती क्योंके उत्थों होर गोली सिका लेओं दा प्रोग्राम सी असी पाई साब नाल परकर्मा वेच दी होंदे होई गोलियां दी बुच्छार तो बच के अकाल तक्त साब पहुंचे अगों सानु संत माँ पुर्ष खड़े मिले असी फते बुराई संता ने पाई अमरीक सिंग होरां तो लंगर वाले पासे दा हाल पुच्छे सानु भी पुच्छा के चर्दी कला जो असी भी क्या असी सारे ही चर्दी कला विच्छा संता दे सेरते पीली केस की सी ते हाथ वेच थामसन गान सी ते ओ पूरी चर्दी कला विच्छ सं असी दस्या के असी गोली सिका लेंड़ास्ते आयां उन्हाने पाई रशपाल सिंग नू किया के इन अनु सारा समान देता जाए सानु रशपाल सिंग थले पोरेच लाए गए ते गोली सिका जिननावी साथों चुक्या गया लेके वापस लंगरते पहुँचके एस तो बाद साड़ा संपर्क आकाल तक साब तों बिल्कुल कट्या क्या असी लोड अनुसार गोली सिका सारे सिंगां जवांड देता शाम वेले असी तकरीबन लंगा ते साठ सत्र सेंग सा चार चुफेरियों अंदा तों दो गोली चाल रही सी असी बिल्कुल थलडी मंजल च मोर्चे संबाल ले हने राहुन दे आई फॉज ने तिन्ना पास्यां तों कंटाकार वाली ड्योडी बाबा दीप सिंग वाली ड्योडी ते लंगर वाली साइड चार सो ट्रेड कमांडो जिना अनों स्पेशल ट्रेनिंग देती गई सी अंदर दाखल कीते लंगर वाली साइड तों असी एक वी कमांडो अंदर नहीं वढ़न देता दूसरे पास्यों भी जितने वी कमांडो अंदर आए उन्हों चो एक भी बच के वापस नहीं किया जद फौज ने वेख लिया के पैदल असी अगे नहीं बच सकते ता रात ग्यारा वजे टैंकां ते बखतर बंद गड़ियां स्रावाले पास्यों अंदर वाड़े ये लंगर ते गोड़ियां ते गोड़ियां दा मी वरा रहे सम एक वजे असी ब्रह्म भूटा अखाड़े वेचे दी प्रकर्मा वाल वदे ता गुंगोलियां दा मी वाल रहा सी पाइसवरन सिंग ते पाइदलबीर सिंग नाल वाले कमरे नो होगे एथे भी काफी सिंग संग सड़े जिनाच ज्यादा कारसेवा वाले संग एथे एवरन योग है के एक कारसेवा वाले कोई 35 सिंग अरदास करके तुरे सी के दरबार साब हमले दी सूर्च एशहीद होंगे एना चुछ सिर्फ चार सिंग बचे जो साड़े नाल बाच जोद पुर्च रहे बाकि सब सुरम गतिना जूजदे होए शहीद होगे एना दे मुखी जतिदार बाबा पहलवान जिना दा मैं नापोल गया सब तो वद दलेराना तरीके न लड़े साथों पाई मेजर सिंग जी नागो के विछड़ गे लंगर लागे ही जो खूच पोरा सी एक कोई पांच सिंग सी पोरेच उतर गे मेजर सिंग नो इस पोरे बारे पहले ही जानकारी सी असी एक दो वार पहला भी पोरेच गए साथ उत्थे इना ने राशन पानी रख्या सी जदो बाद विछ केंपांच गए तो सानू पता चलिया कि जदो नौ जोन नो गयानी जैल सिंग दर बार सब आया सी तो इस पोरे विच्चों इस ते फायरिंग कीती कई जिस सिन नतीजे बजों इस ता एक अंग रख्यक मारे अगया परे ए आप पाच गया मेजर सिंग हुना अखीर तक संगरश कीता आखर फौज ने जहरीली गैस पोरेच छटके उना नो शहीद कीता मेजर सिंग ती नरंकारी गुरबचने कान विच्वी एहम पोमिका सी जिस वरे आम संगता नो नहीं पता अखीर जदों असी अकालतक्त साब वलवदे तावीकु सिंग ही बाकी बचे सन बाकी सारे सिंग शहीद हो गए असी अकाल तक साब जान दी बजाए दुख पंजनी बेरी बलवदे क्योंके एदर फाइरिंग काट सी दुख पंजनी बेरी विच्चों बीबियां दे इश्नान करंदा पौना है उत्थे असी सारे अपने शस्त रख देते एते कोई मोर्चा वगरा नहीं होन करके असी लड़ नी सी सकते एते सरोवर्दा जाल पे के सारे सिंगा ने अपनी प्यास बजाए साड़े कुल थोड़ियां गोलियां ही बच्चियां सन बाकी तकरीबन खत्म हो चुकें सन सिर्फ हत्यारी बच्चे सन अमरत वेले तों ही सला बनाँ दे रहे कि शिरी अकालतक साब किस तरह जाया जाए क्योंके बाबा थारा सिंग कहा रहे सन कि अगर असी शिरी अकालतक साब पहुंच जाए तो सानु उप्थे गोली सिकेदी कोई मुश्कल नहीं आएगी राग पार टैंक खड़ा सी जो लगातार गोले वरा रहा सी असी अंदर पूरी पोजिशन लेके बैठे सा कि अगर कोई एदर आया था असी मरं तो पहला वद वद दुश्मन मार के ही मरांगे पाई सुरिंदर सिंग ते पाई बलविंदर सिंग समेत पांच सिंगा ने सलाब नाई कि सुरोवर थाईं तैर के दरबार सा पहुंचया जाए उपरंत सिंगा ने सुरोवर थाईं तैर ना शुरू कर दिता पर इसी वेख्या कि उना सिंगा चों कोई भी दरबार सा पने पहुंचया सारे स्रोवर वेचे ही शहीद कर देते गए छे जून सुएरे नौदास वजे अचानक जैकारियां दी आवास सुनाई देती असी सुचया के शायद बारों संगत आई है परते आनल सुनया तई जैकारियां दी आवास श्री अकालतक्त सहब तो आरे सी अकाल तक साहप सारा टै टेरी हो गया सी अखियर सनु बाबा थारासई ने किया के हुन टेंक काना गोली ता कोई मुकाबला नहीं थारासिं दे कैन ते असी अपने हथ selber जो बगार गोली से किदे सन स्रोर विच सुट देते बाबा थारासई ने थिरदास की ती कि बार निकल के शहीदियां पामाँगे उन्हाने फिर किया कि जो बजर्ग ने उसा डिनाला जान अगर सानों ग्रिफतार कर लिया ता ठीक है नहीं ता शहीदियां ता जरूर पामाँगे मेरे चाचा जी भी इना डिनाल बार निकले जिस विले ए बार निकले तो सारे गोड़ियां देनाल शहीद कर दिते असी फिर वापस उत्थे आगे पर फौज नू पता लग गया असी के होर बंदे इशनान का अची ही बैठेने उन्हाने अनॉंस्मेंट करनी शुरू कर दिती कि जे कोई अंदर आया तब बार आ जाया नहीं तो असी गोड़ियां देनाल फारिंग करन लग गया फिर दस वजे असी पंदरा को सिंग ते कुछ शर्दालू सारे बार निकले पर आयत की अगों फारिंग फारिंग फौज ने नहीं कीती निगल दे आहीं साड़े ते डंगा अंदा में इबरा देता एते मेरी नजर बाबा ठारा सिंग ते मेरे चाचा जी दियां लाश्यांते पई जो शहीद हो चुके सन असी वदे होए स्वासा कारण बच गए एते साड़ियां बावा सेदे पटके अनल पिछले पासे बन के इतनी मार गुटाई कीती के कई सिंग जखमा दी ताबना सहार दे होए शहीद हो गए सानु मंजी साफ दिवान हाल वाली चुबील वाले पासे लेगे ओते काफी सिंग ते शदालू फढ़के बठाए होए सन सानु में परकरमा जो उना दिना आली बठा देता एतों सी फोजियां तो सुनया जो ठुड़े मार के कह रहे सन पर तो अड़ा पे ड्रावाला टाइगर मार देता है ते असी लड़ाई जेत लई है पर असी चुप सामने अकाल तक्त साब अलवे खरे सन अकाल तक्त सामने टैंक खडे सन साड़े बिलकुल मगर एक टैंक खड़ा सी पर करमाच जगा जगा टैंक खड़े सन कितों भी फाइरिंग होंदी ता इना टैंकां तों गोलियां दा मी बराद दा जानदा सी एते ही सानु शाम पह गई गई शाम वेले एक सीन जो आजवी साड़ियां अक्खा मुरे कुमता है एक बिहारी फाजी बीड़ी पी के सरोवर्च शुट रहा सी उस ते कोली सरदार फाजी खड़ा सी क्योंके सरदार फाजी किते किते नजर आ रहा सी सरदार फाजी ने उस बिहारी नुक्या कि बीड़ी पी के स्रोवर्च ना सुट पर उसने बीड़ी पी के दोबारा स्रोवर्च सुटी ते नाली किया क्या करोगे तुम उस सरदार ने उसनों अपनी कारबाइन नाल उते ही पून देता उस टैंक दे उपर मशीन गन फिट सी उस मशीन गण वाले एक होर बिहारी फौजी ने उस सदार फौजी दा स्रीर गोडिया नलपॉन देता तो तर्फदा हुया स्रोवर जिजाट डिका थोड़े चेरा वेची उस फौजी दी लाच स्रोवर वेच तैर रही सी उस वेले बिहारी कैप्टन ने हुकम देता कि इना सारे हैं ते टैंक चड़ा के इना नो मार देता चावे टैंक मोड के साड़ेवल कीता ही सी कि अचानक एक मुसल्मान मेजर उत्थे आ गया जिसने उच्छी आवाज चेक्या तुम क्या कर रहे हो उस टैंक वाले ने किया हमारे कैप्टन साब ने हुकम दिया है कि इनको मार डालो ता उस मेजर मुसल्मान ने उसमें किया कि इना सारे यां लिस्टा बन चुकिया ने अगां किसे ने इना नो मारे या ता उस दी जिम्मेवारी होई की अखीर उसने हुकम करके उना सारे बेहारियां दियां ड्यूटियां बदलके नमें लगा देते ते साठीयां लेस्टा बरौनियां शुरू करते थियां साठी चो कियां ने उस मुस्लमान मेजर कुनों पानी दिमांग कीती पर अगों उही उतर मिलया के तो अटी जानी बाज जाएता बहुत है सारी रात साननों उत्थे ही ऐसे हाल ची बठाई रख्या रात नों मेजर खुद अपने साथियां समेत कई वार आया ते साठा हाल चाल पोचके गया स्वेर वेले साननों सारे नों खड़े होंदा हुकम दिता पर सारे न शरीर मार दे नाल टुटा पजा होंड करके कई खड़े होंदे ही डिग पेंदे सान पर उननों होर मार पेंदी सी अगों सरांद आतेच जित्थे के पहला ही होर काफी शर्दालू फढ़के बिठाए होई सन तकरीबन पाइंसो दे लग पाग बीबियां बच्चे सी सनु इना सारे नाल बठा देता पर अचाना की साड़े उते हैंड गरनेड शुटने शुटने शुरू कर देते मिंटा वेची सरांदा आता खून नाल पर गया लोथांदे टेर लग गए नाली फाजी फाइरिंग भी कर रे सन की कोई इना चो बच ना जावे इते ही मेरा एक साथी पाई राज सिंग शहीद हो गया पर मैं ममोली फटड होंते फिर बच गया असी लाशांदे वेची लिटे रहे काफी चेर पिछों जो दो गोली बांद होई ता असी सरावां वेचे जो कमरे ने उना च बढ़ गे इते ही एक बीबी जो गरनेड ना फटर सी ते उस चोटा बच्चा कोल पया उच्छी उच्छी रो रहा सी उस बीबी नो अपनी परवाद नहीं सी ते उच्छी आवाज ना अपने बच्चे नो बचावास ते कह रही सी पर थोड़े समय वेची गोलिया ने उस बीबी ते बच्चे दी आवाज बंद कर दिती छोटे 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 मासूमन वी जालमा ने नहीं बख्षया मास ते चित्रे उड़के सरावान यां दिवारा ना लगे होए सन काफी समय बाद फौज ने फेर अनॉंस्मेंट की ती कि जो भी कमरेंच बच्चे होए ने ओ बाहर आ जा असी कमरेंच ही लाशां पईयां वेख्यां गर्मीना सारी ही लाशां बदबोव मार रही हैं सन असी अनॉंस्मेंट सौन के बाहर आ निकले ता अगों चित्थे होर काफी शिर दालू बैठे होए सन इत्थे असी वेख्या के जो सिक स्टूडन्स फेडरेशन दे लीडर सन ओ भी बैठे सन जो के किते पहले ही आगे सन बलवंत सिंग रामवालियान उसी वेख्या के ओ सब दे लिस्टां वगरा बना रहा सी एक वार ता उसने फौजी अफसर नल गल करनी चाही पर अगों उस अफसर ने जोर दी थपड रामवालिया दे मारा ते उस दी पाग विला देती ते ओ ओ ओ थी साड़े कोल थले बैठ गया पाव के किसे दी नहीं सी चाल रही एथे पास ही कंकवालिया बोरियां ते असी सकत्तर स्थी पी सी गुर्चरन सिंग ते बगगा सिंग दे लाशां वेख्यां जिना बरे सानू नाली बैठे दो सिंगा ने दस्या के कुछ स सरदार फौजी आये सन ते साड़े बीचों दो अनो उठाल के लेगे ते साड़े सामने ही उननो गोलियां मार के मार देता नाली एवी क्या कि सारे पाड़े दी जड़ता तुसी यो इस तरह सरदार फौजी हैं ते भी बहारी शाकर दे सन कि इनने भी हमारे उपर गोली चल दे रहे अखीर साड़ी बारी भी आगई ते सानो भी एक बास्च पार के अमरे सर फौजी चौनी लजाया गया एथे सानो छोटे कमरें चे बांद कार देता एक अमरे असले वाले सान ते बहुती तांग सान अंदर कोई पक्खा वगएर नहीं सी ते प्यास नल इतना व्या वेरे जदो ज्यादा रौला पाया ता दर्वाजा खोल लिया पर अंदरों जोधों तेजी नल बार निकले ता इथे फेर फौज ने फारिंग कर देती ते पाणि दी जगा गोडिया मिलिया काफी सिंग इथे ही शहीद हो गया परासी अंदर ही पहरे आठ जूनों इत्धे एक सरदार मेजर ने आके ड्यूटी से बार ली वो शायद चबाल इलाके दा सी ते जो बहारी सन वो सारे बदल देते सन उसने ओन दे ही किया कि मैं भी तो अड़ेवांगी दुखी है क्योंके मेरे पता जी भी बाबा खड़क सिंग हुरां को कार सेवा कर दे सन ते ओवी उत्थे मारे गए ने ते मैं उना दी लाश लब के पिंड ससकार करके आजी आ रहे है उसने क्या कि किसे तरा आज़ेदा तिन ते रात कड़ लो कल तो मैं तो अनू इत्वों कड़बा के खुलियां बैर कांच पा देयांगा अखीर असी आठ जून दा दिन ते रात कड़ी नौ जून नू उसने अपने वादे मताबक साननो खुलियां बैर कांच पा देता जिते पक्खे वगएरा लगे होई सन ते एथे साननो छोले पूरियां खानवा से दितियां जो खानते सारी सारे अनो उल्टियां शुरू हो गया उस मेचर ने डाक्टर बलाए ज़ो डाक्टरा ने साननो चेक कीता ता उसने क्या कि एना दे मेदे अंतर गर्मी पैगी है ते एना नो चौलां ता पाणी नमक पाके दिता जाए अगर एना नो पाणी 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 पाण जो लंगाया गया, जो श्रता लू संद, नो नो एक पासे, त जो शंदानार रहे संद नो एक पासे, कोई संदान24 न आल रहा खास नजदी की एशनाखत करवा रहा है झाelsी, बाकि ऑसी वेखरेismo, कि सारे संद, जो जो संताना रो रहे चाल लड़ दे रहे उसाधे वाले पासे आगे सी. ये नच्चों मुक्ता उलते टरना सिंग, जगिंदर सिंग, परसा सिंग, बलिविंदर सिंग, तेजा सिंग, जरनेल सिंग, आथ काफी सिंग साँ. असी तक्रीबन साथ कुसिंग सां जो दो कमरेंग बांद सां एथे एक महीना वकवक एजनसियां ने पूरा जोर लाया पर उना दे पले किसे ने कुज नहीं पाया अखीर सां नू नबा जेल लेंदा गया एथे आके असी सुखता सालिया पर एथे नबा जेल दे अंदर ही आठ चक्कियांच इंटरोगेशन सेंटर खोल ले सारी अजनसियां ने थे आके फिर केंपा वाला सिर्सला शुरू कर देता एथे जदो हटे तसाड़े ते रिमांड़ा दी पा रही आई अनेका केस साध्येते पा देते दो साल वास ते अनेस से ला देता ए थे इसतों पहला साध्यान मुलाकातां करवाई है गीए तास साध्ये कारवाले ने पता चले आ कि असी थीक ठाका अजे रिमांडा तो वेले होए ही सां के लदा कोठी संगरूर सांनू फेर दुबारा अजेंसिया ने पुछ गिच शुरू कर देती दो तिन गल्ला मुखत और ते पुछ दे सं के संतां कोल हथ्यार के थोंदे सं ते तो अडेच केड़े केड़े लड़ाई लड़े सं ते जो एक्शन होंदे सं उनाच केड़े केड़े आदमी सं पर साथा एहो ब्यान रहा के असी किसे नू नहीं जान दे फिर सानू पता लगा के साथ सिंगानू काले पाणी पे जन्दी स्कीम है ते उनाधिया लिस्टां भी बन चुकियाने पर अचानक अक्तूबर विच गुरू दे लाला ने इंदरा नू सोध दिता ता अजंसियानू हतां पैरादी पैगई नाबा जेल चे सिंगान दे चेरयां ते एक अजीब चमक देखनू मिली ते नाल ही खालसाई तवारी इखता साच भी सामने आया शिरी दरबार साब ते हमले करन वाला ते जिमेवार खालसे देहत्थों बाचनी सक्या साड़े ते भी जो पिछले पंजा महिनया तो कैर हो रहा सी एकदम बंध हो गया फेर दुबारा नमिया लिस्टा बनाईया गईया तेन सो उनासी बंदियानू बगावद एकेज फेट कीता गया ते जोधपुर जेल जो स्पेशल साड़ेवा से त्यार करवाई सी पेज ता गया सनू पट्याले तो हवाई जाज रही मूँ ते बुरके पाके लजाया गया साड़ेना दो बीबियावी सन जिनाच एक पाई रशपाल सिंग्धी सिंग्री सी ते दुजी अम्रसर्दी सी जोधपुर जेल अदर ही कोट बनाई गई एथों दा खाना खाके सारे बिमार पैगे पर हौली हौली आदत बन गई एथे ऐसी पांच साल कटे ते अखीर 1999 यूएन ने उदे दबा कारण साड़ेते प्या बगावदा केस वापस हो गया ता जिना ते पंजाब इच कोई केस नहीं सी उननों रहा कर देता ते साड़ेते केस होन कारण सानों पंजाब जिलंदर जेल तबदील कर देता गया पर असी कोई भी सहुरत लें तों इनकार कर जिता एस तो उपरंथ 1990 फिर रूप उश हो गय ते फिर दुबारा जेल विच बांधा गुरू किरपा करे उस जिन्दी उडीक विच चां के कोई सही आगू आवे ते पंथनों चर्दी कलावा लजावे